Hello everyone, welcome to my channel Spicy Aroma Sudha Ki Rasoi. आज की जो रेसिपी है बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही न्यूट्रिशियस है। तो healthy without cooking breakfast recipe है। तो अगर आप इंस्टेंट और healthy breakfast बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो, ये रेसिपी बिल्कुल आपके लिए है। अगर आपको वेट लूज़ करना है या फिर weight gain करना है बच्चों के लिए, तो दोनों के लिए ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट जाएगी। तो इस समर सीज़न बिना कुक किए इस healthy breakfast recipe को बनाना शुरू करते हैं। मैंने ले लिया है rolled oats, जिसे दो से तीन पानी से वॉश करेंगे और पानी ड्रेन करने के बाद इसे सॉफ्ट होने के लिए साइड में रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो इस तरह का rolled oats बहुत ईजिली मार्केट में अवेलेबल रहता है। उसके साथ बहुत ही हेल्दी फाइबर रिच यहाँ पे लिया है मैंने चिया सीड्स, जो बहुत छोटे-छोटे दानों में होते हैं, कुछ वाइट एंड कुछ ब्लैक में। चिया सीड्स को बेटर है कि आप पूरी रात सोक करने के लिए रख दें। फ्रूट आप सीजनल ले सकते हैं, दूध लेंगे जो थोड़ा सा वार्म होगा। इसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे ब्लैक किशमिश, जिसे भी मैंने सोक करने के लिए रख दिया है। पंद्रह से बीस मिनट पहले सोक करने के लिए रख सकते हैं। बादाम को भिगो लिया है, इसे भी गर्म पानी में पंद्रह से बीस मिनट पहले सोक करने के लिए रख सकते हैं। यहाँ पे अब सर्विंग बॉल लेंगे, जिसे मैंने भीगे हुए ओल्ड oats, rolled oats डाल दिया है, जो हाफ कप के बराबर है एक पर्सन के लिए। अब सोक किया हुआ दो से तीन बड़े चम्मच आप यहाँ पे चिया सीड्स डाल सकते हैं। वार्म मिल्क डालेंगे, जिसमें हल्का सा मैंने शुगर ऐड किया है। आप शुगर स्किप कर सकते हैं और उसकी जगह हनी ले सकते हैं, या फिर हनी या फिर बिना शुगर के भी आप इस रेसिपी को फॉलो कर सकते हैं। चिया सीड्स और ओट्स को मिल्क के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें फ्रूट डालेंगे। फ्रूट आपकी चॉइस के हिसाब से हो सकते हैं। मैं यहाँ पर seasonal summer season mango and apple को ऐड कर रही हूँ। तो एप्पल के मैंने यहाँ पे पतले पतले स्लाइसेस कर लिए और इसमें ऐड कर दिया है। अब मैंगो को पील कर लेंगे और इसके पल्प को हम बाहर निकाल लेंगे और इसे भी हम अपनी इस breakfast बॉल में मिक्स कर लेंगे। चिया सीड्स और rolled oats को मिल्क में, वार्म मिल्क में ऐड करने के बाद आप इसमें बहुत सारे अपनी पसंद के dry fruits, nuts and fruits add कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ब्लैक किशमिश ऐड कर दिया है, भीगे हुए बादाम छील कर डाल दिए हैं, पम्पकिन सीड डाला है, मेलन सीड डाला है, कुछ ब्लैक एंड वाइट तिल डाल दिया है, जो इसको बहुत अट्रैक्टिव भी बनाते हैं और बहुत हेल्दी भी बनाते हैं। चिया सीड्स और ओट्स दोनों ही फाइबर रिच हैं, दोनों में ही बहुत भरपूर मात्रा में आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम पाया जाता है। फाइबर रिच होने की वजह से ये हमारे डाइजेशन को बहुत अच्छा रखता है और बहुत सारी बीमारियों को हमसे दूर रखता है। तो आप भी इस क्विक एंड healthy recipe को बनाकर अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। मिलती हूँ ऐसे ही किसी न्यू रेसिपीज़ के साथ। Till then take care of yourself. Bye bye.